हेलो दोस्तों चलो आज बनाते हैं बढ़िया सा मटेर पनीरी अग्दम टेस्टी वाला क्रीमी वाली जो ग्रेवी होती है ना वैसी ग्रेवी बनाएंगे आज तो सबसे पहले आप प्यूरी तयार कर लो प्याज टमाटर लहसुन मिर्ची अद्रग इसको दरबरा ग्राइंड कर लो और प्यूरी तयार कर लो तो मैंने तो प्यूरी तयार कर लिया है और मैं इसमें फिर लगाऊंगी तड़का तो तड़का लगाने के लिए देखे मैंने 8 से 9 चमच इसमें तेल डाल दिया है यह मैं बना रही हूँ चार लोगों की सबचे तो फिर इसमें तेल डाल द पास मटर पनीर मसाला अवेलेबल नहीं है इस वक्त, तो आप सबजी मसाला और गरम मसाला, एक एक चमच डाल दीजिए, उससे भी स्वाध आपका अच्छा ही होगा, और अगर दोनों नहीं है, एक ही है तो एक ही डाल दीजे, जो भी मसाला आपके पास अवेलेबल है, आप मसाला डाल दीजे और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ष डाल दीजे इसे कलर बहुत अच्छा आएगा तो फिर यह देखिए मैंने प्यूरी डाल दिया है और इसको ढग दूंगी अब पकने के लिए यह साथ से आठ मिनिट मीडियम फ्लेम पे मैं इसको अच्छे से पकाऊ में अच्छे से मीडियम फ्लेम पे साथ मिनिट में बढ़िया से पक जाएगा तो यह देखिए दोस्तो अच्छे से पक गया है मेरा मसाला तो अब मैं इसमें बड़े कप से आधा कप दही मसाले में डालूंगी और एक कप पानी डालूंगी और मेरे पास 200 ग्राम मतर है और 200 ग्राम पनीर है तो यह भी मैं इसमें डाल दूंगी और सब अच्छे से मिक्स करके यह देखिए मैं इसको ढख रही हूं पकने के लिए तो फिर से मीडियम फ्लेम पे 5 मिनट के लिए ढख दूंगी पक जाएगा और पकने के बाद इसमें उपर से एक छोटा चमच चीनी दूंगी तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया टेक्स्चर आ चुका है दही के कारण ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनी है टेक्स्चर अच्छा आया है तो अब हम गैस को बंद कर रहे हैं और इस पे छोटा टुकडा बटर का डालके मैं ढख दूंगी तो दोस्तों यह देखि वीडियो तो नहीं रेकॉड कर पाई पर हां लोगों ने बहुत तारीफ करी तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और हां मेरे वीडियो को लाइक शेर और सब्स्क्राइब करना नहीं भूलना और कमेंट करना भी नहीं भूलना बाबाई हैव ग्रेड डेव